गुद मॉनिंग बच्चो बच्चो आजम हिंदी पढ़ेंगे और आजम हिंदी में दो अक्सरों के शब्दी पढ़ेंगे ठीकें ये बच्चो ये काम आपकी बुक के पेज नम्म 14 पर है और बच्चो पेज नम्म 15 भी आजम पढ़ेंगे ठीकें तो बच्चो ये जो काम है यह सारा बुक वर्ख है आपका यह सारा काम आपको आपकी बुक में ही करना है यहाँ देखो चित्र देखकर शब्द को पूरा कीजिए अब बच्चो यहाँ पर क्या है चित्र देखकर शब्द को पूरा कीजिए ठीके यह देखो यहाँ पर क्या लिखा है न ट और यह क्या कर रहा है बच्चो यह कर रहा है न ट क तो यहाँ पर हमें लिखना है क न ट क अब यहाँ पर क्या है बच्चो यह है एक तो देखो ए यहाँ पर लिखा हुआ है हमें यहाँ पर क लिखना है तो क्या हुआ एक अब यहाँ यहां पर देखो आम है इन्होंने लिखा हुआ है हमें क्या लिखना है मा ऐसे यहां पर देखो बच्चो यह क्या है यह है बच्चो हल तो यहां पर देखो हल हा इन्होंने लिखा हुआ है हल हमें और ला हमें लिखना है तो क्या हो गया हल अब यहां पर देखो बच्चो क्या गर गा इन्होंने लिखा हुआ है रा हम लिख देंगे तो यह पूरा हो जाएगा घर अब ऐसे यहां पर क्या है बच्चो यह है थन ठीक है था यहां पर लिखा हुआ है ना हमें लिखना है थन थन अब यहां देखो बच्चो यहां क्या है यह है जग तो जा लिखा हुआ है गव हमें लिखना है इस तरह के से जग हो गया ये तो ये क्या है बच्चो ये है पत्र हमें लिखना है पा लिखा हुआ है क्या हो गया पत्र अब यहां पर देखो बच्चो क्या है ये नल तो ना लिखा हुआ है ला हमें खुद लिखना है क्या हो गया ये नल ठीक है बच्च यहाँ पर देखो मिला कर लिखिए तो यहाँ पर देखो हमें मिला कर लिखना है देखो उन्हें लिख के बता रखा है जैसे जला जल ठागा ठग नख नख मत मत पड़ पड़ उड़ उड़ ठीक है ठन तल ठीक है बच्चो अब बच्चो यह चत गज यग और मत यहाँ पर खुद से लिखने हैं यह बच्चो आपका हमवक है ठीक है बच्चो यहाँ पर देखो तीरो से जुड़ा वन मिला कर शब्द बनाएगे यहाँ पर देखो तीरो से जुड़ा वन मिला कर हमें शब्द बनाना है यह देखो लोने लिखके बता रखा है देखो क और यहाँ पर क्या होगा कम अब यहाँ पर हम लेंगे द म क्या होगे है यहाँ पर द म दम ऐसे हम लेंगे च म चम अब यहाँ पर देखो हम लेंगे च म चम चम थ मू थम यहाँ ड मू डम ठीके बच्चो यह बच्चो यह काम आपको आपकी बुक में ही करना है और सुन्दर सुन्दर लिखना है जैसे मैंने लिखा है ठीके बच्चो और यह बच्चो यह फोर आपको खुद से करने है यह आपका होगे ठीके बच्चो जैहिन बच् झाल झाल झाल